Welcome back. सो आज के वीडियो में हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं Java interview question. So basically आज का टॉपिक रहेगा कि जावा में Class.forName method का क्या पर्पस है या क्या यूज़ है। ये इंटरव्यू में पूछ सकते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो बेसिकली आप ऐसे बोलेंगे Class.forName use किया जाता है कोई भी क्लास को डायनेमिकली रन टाइम में लोड करने के लिए, ठीक है। और ये क्या रिटर्न करता है, ये class object associated with the class और इंटरफेस रिटर्न करता है। और हम लोग इसमें क्या भेजते हैं, एक ये जैसे Class.forName ऐसे होता है, इसमें इसका जो आर्ग्यूमेंट रहता है वो स्ट्रिंग क्लास नेम रहता है, ठीक है। तो ये ऐसे काम करता है। तो बेसिकली इसका आंसर सिंपल रहता है कि रन टाइम में क्लास को लोड करने के लिए किया जाता है। और इसका सिनेरियोज कैसे होता है आप ऐसे बता सकते हैं, जैसे हम लोग मल्टीपल सिनेरियोज हो सकता है। जैसे हम लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं कोई ड्राइवर का, जैसे अगर आप स्प्रिंग करेंगे तो आप जेडीबीसी रजिस्ट्रेशन जैसे करेंगे, जेडीबीसी ड्राइवर रजिस्ट्रेशन करेंगे आप, ठीक है। तो उसमें ये काम करने के लिए आता है, ज़रूरी आता है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में बहुत इंपॉर्टेंट आता है। तब हम लोग डेटाबेस का जो ये ड्राइवर है उसको हम लोग डायनेमिकली लोड करते हैं। मैं बस सिंटैक्स लिख दे रहा हूँ, Class.forName ऐसे रहेगा। आप यहाँ पे फुल्ली, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या होता है, फुल्ली क्वालिफाइड क्लास नेम लिखा जाता है, com dot my S Q L dot J D B C dot driver class. ये ड्राइवर क्लास को हम लोग इंपोर्ट करना होता है, ऐसे हम लोग इसको इंपोर्ट करते हैं बेसिकली। तो ये एक काइंड ऑफ एग्जांपल रहेगा या ये सिनेरियोज रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग तब बोलते हैं जब हम लोग जैसे हम लोग डेफिनेशन में ही बोल रहे थे डायनेमिकली लोडिंग क्लासेस। तो अगर हम लोग क्लास कोई, जैसे हम लोग कोई कोड लिख रहे हैं जहाँ पे हम लोग को ऑब्जेक्ट बनाना रहता है रन टाइम में, मतलब हम लोग रन टाइम तक पता नहीं है कि ये ऑब्जेक्ट बनाना है कि नहीं है, तब हम लोग वो क्लास नेम को लोड कर सकते हैं Class.forName से, ठीक है। और सेकंड है, या उसके बाद का एक और यूज़ केस है, जब इस डाइन मतलब इसी से अराइव करते हैं, जैसे हम लोग वो डायनेमिकली क्लास को लोड कर दिए हैं, तो लोड करके तो कोई मतलब नहीं है, उसके बाद हम लोग को ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है उस क्लास के लिए, तो हम लोग यूज़ करते हैं newInstance method एक होता है, newInstance method होता है, ठीक है। ये मेथड हम लोग यूज़ करते हैं। तो ये किस लिए होता है, इंस्टेंशिएटिंग क्लास डायनेमिकली, ठीक है। तो ये सब थोड़ा सा थियोरेटिकल हो गया। आप अगर आप इंटरव्यू आपको बोले आपको समझाने के लिए तो आप ऐसे करके समझा दीजिएगा, ठीक है। मैं ये सब पे आता हूँ। तो आप बेसिकली सपोज कर लीजिए जैसे जावा में, जावा यूटिल पैकेज में एक रैंडम क्लास रहता है, ठीक है। तो उसको चलिए इंपोर्ट करते हैं, क्लास, उसके लिए इसको ऐसे छोड़ते हैं, सी इक्वल्स टू ऐसे करेंगे आप Class.forName, मैंने कहा था फुल्ली क्वालिफाइड क्लास नेम रहेगा जावा डॉट यूटिल डॉट रैंडम, ठीक है। ये आपको रैंडम क्लास का ये मिल जाएगा डायनेमिकली। हाँ, ये कैच क्लॉज बोल रहा है, हम लोग इसको बाद में करेंगे।
तो ये एक रहेगा। फिर उसके बाद ये हम लोग फर्स्ट एग्जांपल देख लिए, जैसे जो रजिस्ट्रेशन के लिए ये दोनों इसके लिए हो गया, ठीक है। अब हम लोग इस क्लास का अगर मेरे को ऑब्जेक्ट बनाना है तो सपोज के लिए ऑब्जेक्ट वेरिएबल में स्टोर करते हैं, object O B J equals to C dot, ये मैं बोल रहा था newInstance, ठीक है। तो यहाँ भी स्क्विगली लाइंस या एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि हम लोग को एक्सेप्शंस भी हैंडल करना पड़ता है। तो ऐसे तीन करने से अच्छा मैं आपको एक और तरीका दिखाता हूँ। क्लास नॉट फाउंड, ये फिर हम लोग यहाँ पे अगर आप देखे होंगे तो यहाँ पे एक और हम लोग ये कर सकते हैं। तो आप डायरेक्टली ऐसे आप तीनों एक्सेप्शन आप हैंडल कर सकते हैं। ये थोड़ा साइड नोट था। अब क्या बस सिस्टम जस्ट मैं प्रिंट कर दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम लोग प्रिंट करते हैं जैसे कौन सा क्लास है, बस थोड़ा सा बेटर दिखाने के लिए मैं कर दे रहा हूँ। सी डॉट गेट नेम करते हैं, ठीक है, गेट नेम किए। और सिमिलरली हम लोग यहाँ पे ये कर देते हैं सी डॉट, चलिए ये देख लेते हैं, ये ज़रूरी नहीं है बट मैं जस्ट दिखा दे रहा हूँ, ऑब्जेक्ट डॉट टू स्ट्रिंग कर देते हैं, ठीक है। तो रन करने के बाद हम लोग बस ये देख रहे हैं कि डायनेमिकली जो क्लास लोड हुआ तो उस क्लास का क्या नाम है, रैंडम था, और जो इंस्टेंस था बस टू स्ट्रिंग method कॉल कर दिए ताकि प्रिंट करने के लिए, तो ये ऐसे दिखा दिया, यहाँ पे हैश कोड वाला वैल्यू आ गया, ठीक है। सो ये बेसिकली हम लोग इस एग्जांपल में क्या देखे जो ट्राई क्लॉज में लिखे हैं कि Class.forName जैसे हम लोग जावा यूटिल डॉट रैंडम किए, ये कर रहा है रन, रन, रन टाइम में रैंडम क्लास को लोड कर रहा है किस पैकेज से, जावा यूटिल पैकेज से, ठीक है। और जब हम लोग सी डॉट newInstance कर रहे हैं तो ये इस क्लास का एक newInstance क्रिएट कर दे या ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दे रहा है। सो ये बेसिकली इट था। अगर आपको कोई डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट करो, और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करो। And thank you for watching it.